So hello friend, welcome to my YouTube channel. तो कैसा आप सब? तो फ्रेंड, अगर आप अपने कार का suspension work कराने का प्लान कर रहे हो, मीन्स अगर आपकी कार का suspension खराब हो गया है और आपको suspension का काम अपने व्हीकल में कराना है, तो आज आप बिल्कुल करेक्ट वीडियो पर आए हो। तो फ्रेंड, अगर आप suspension का काम किसी service station में करते हो तो वहां आपसे काफ़ी ज़्यादा चार्ज लिया जाता है। मीन्स अगर नॉर्मल आप कंप्लीट पूरा suspension का काम करवाते हो तो वहाँ आपसे कई बार चालीस से पचास हज़ार भी डिमांड की जाती है। मीन्स चालीस से पचास हज़ार भी खर्चा आपको ईजिली उसके अंदर आ जाता है, क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा पैसा आपसे चार्ज करते हैं। लेकिन अगर कोई ऐसा है जिसको कम बजट में अपना suspension का काम कराना है तो उनके लिए क्या चीज़ें करना है। तो फ्रेंड, suspension में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें होती है जो कि मैं आपसे शेयर करूंगा। आप चाहे तो इस चीज़ को नोट भी कर सकते हैं, वो वो चीज़ें आपको अपने suspension के अंदर करवाना है, जिससे मैं आपका काफ़ी ज़्यादा पैसा भी सेव करूंगा। सबसे पहली चीज़ आ जाती है आपके व्हीकल का लोअर आर्म। बहुत से टाइम ऐसा होता है हमारे व्हीकल के suspension जो होता है वहाँ से नॉइसेस हमें देखने को मिलती है। सबसे पहले आपको suspension के अंदर आपका लोअर आर्म चेक करना है। सो फ्रेंड, लोअर आर्म के अंदर एक बुश होता है। जनरली होता क्या है फ्रेंड, आपका कंप्लीट लोअर आर्म कभी भी डैमेज नहीं होता है। हाँ, इन केस कभी कोई इंपैक्ट अगर लगा है, उसके अंदर क्रैक फॉर्म हो गया है या फिर लोअर आर्म बेंड हो गया है, तो उस केस में आपको कंप्लीट पूरा चेंज करवाना पड़ता है। लेकिन बहुत से मैक्सिमम व्हीकल में ऐसा होता है लोअर आर्म पूरा कंप्लीट सही ही रहता है, सिर्फ जो उसका बुश होता है वो कट जाता है या फिर उसका रबर हार्ड हो जाता है। तो उससे होता यह है मेटल टू मेटल कांटेक्ट होता है, बहुत सी नॉइजेस क्रिएट होती है। तो फ्रेंड, बाहर मार्केट में वो जो बुश होता है इजीली अवेलेबल हो जाता है। आप जहां भी लोकल में सर्विस कराते हो तो वहां आप जा सकते हो। ये जो लोअर आर्म का बुश होता है वो इजीली मार्केट में मिल जाता है। सिर्फ वो बुश आपको चेंज करना है और आपकी जो नॉइज की प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएंगी। यही काम अगर आप service station में जाके करते हो तो वो सीधा सीधा पूरा लोअर आर्म चेंज कर देते हैं, जो कि काफ़ी एक्सपेंसिव भी आता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपका lower arm in an average दो हज़ार रुपये का अगर आता है तो वहीं आप बुश डाल के उसे सिर्फ चार सौ, पाँच सौ या फिर साढ़े तीन सौ रुपये में भी वो काम आपका हो जाता है। तो यहाँ आपका काफ़ी ज़्यादा पैसा सेव होता है। मीन्स कंप्लीट लोअर आर्म को चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ बुश आप नया डालो, आपका लोअर आर्म बिल्कुल प्रॉपर हो जाएगा। इसके बाद सेकंड चीज़ आती है आपका link rod. Friend, link rod जो है आपने देखे होंगे कुछ इस तरीके की आपको देखने को मिलती है। लिंक रॉड जो है फ्रेंड बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं आती है, तो लिंक रॉड आपको डायरेक्टली पूरी रिप्लेस कर देना है, मीन्स इसे आपको चेंज कराना है। इसके भी बुश जो है वो कट जाते हैं, इसके अंदर दो बुशेस रहते हैं तो वो कई बार हार्ड हो जाता है उसका रबर या फिर वो कट जाते हैं, उस वजह से ये काफ़ी नॉइजेस क्रिएट करता है। तो जो लिंक रॉड है वो आपको कंप्लीटली चेंज कर लेना है। पेयर में आता है राइट और लेफ्ट की, तो दोनों आपको चेंज करवा लेना है। इसके बाद फ्रेंड आपका जो स्टीयरिंग रैक होता है उसके एंड पे एक टायर रॉड एंड होता है, वो उसके भी बुश फ्रेंड खराब हो जाते हैं, तो टायर रॉड एंड जो होता है वो कम्प्लीटली अलग से मिलता है। आप कई बार ऐसा होता है service station पे जाते हो तो वो आपको रिकमेंड करते हैं कि पूरी कंप्लीट स्टीयरिंग रैक आप चेंज करो।
जो कि तीस, चालीस से पचास हज़ार तक भी आ जाती है। तो वो बिल्कुल भी आपको नहीं करना है। फ्रेंड उसके अंदर होता ये है कि टायर और एंड जो होता है उसके बुश खराब हो जाते हैं या फिर जो उसके बॉल जॉइंट्स है वो डैमेज हो जाते हैं या ख़राब हो जाते हैं। तो कंप्लीटली जो टायर और एंड होता है मीन्स बॉल जॉइंट के साथ, वो कंप्लीटली अलग मिल जाता है। वो सिर्फ आपको परचेस करना है, उसे चेंज कराना है और आपकी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएंगी। कोई आपको कंप्लीट असेंबली चेंज कराने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद फ्रेंड आ जाता है आपके व्हीकल का शॉक एब्जॉर्बर या जिसे हम डैम्पर भी कहते हैं। फ्रेंड डैम्पर के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, एक होता है डैम्पर, उसके बाद होती है आपकी कॉइल और एक होता है आपका suspension माउंट। ये तीनों की एक कंप्लीट असेंबली होती है। फ्रेंड कई बार क्या होता है, अगर आपका जो डैम्पर है वो जनरली ख़राब होता है, उसके अंदर अगर कोई ऑयल लीकेज हो गया है या फिर वो शॉक एब्जॉर्ब नहीं कर रहा है प्रॉपरली, तो फ्रेंड ये जो डैम्पर है उसके अंदर दो चीज़ें आप कर सकते हो। सबसे पहली चीज़ फ्रेंड ये है, जो आपका डैम्पर होता है वो ईजिली मार्केट में रिपेयर हो जाता है। बहुत से ऐसे suspension वाले हैं जहाँ पे वो suspension का वर्क करते हैं, तो वहाँ पे आप जा सकते हो, वो जो आपका डैम्पर है उसे निकालेंगे और ईजिली वो रिपेयर हो जाता है। लेकिन फ्रेंड रिपेयर मैं तभी रिकमेंड करूंगा अगर आपका बजट बिल्कुल टाइट है, आप चाह रहे हो कि मैं बिल्कुल ही पैसा नहीं लगा सकता हूँ, मेरे पास इतना पैसा नहीं है और मैं नहीं लगाना चाहता हूँ, काफ़ी कम प्राइस में अपने suspension का वर्क कराना चाहता हूँ, तो then उसी केस में आपको रिपेयर कराना है। लेकिन अगर आपका बजट ठीक है तो आप अपने व्हीकल का डैम्पर भी जो है वो चेंज करवा सकते हो। तो ये दो कंडीशन आपके साथ हो जाती है। अब इन केस कभी आप अगर डैम्पर चेंज करवाते हो तो डैम्पर के साथ फ्रेंड होता है कॉइल स्प्रिंग। कई बार ऐसा होता है फ्रेंड कॉइल स्प्रिंग आपकी पुरानी अच्छी ही रहती है, लेकिन service station वाले जो है वो कॉइल स्प्रिंग भी साथ साथ चेंज कर देते हैं। तो कॉइल स्प्रिंग आपको बिल्कुल भी चेंज कराने की ज़रूरत नहीं है। कॉइल स्प्रिंग की कंडीशन अगर आपकी सही है तो आपको कॉइल स्प्रिंग पुरानी ही रहने देना है और डैम्पर जो है वो आप चेंज करवा सकते हो। इसके बाद फ्रेंड आ जाती है आपकी suspension माउंटिंग। अब माउंटिंग की फ्रेंड आप कंडीशन दे सकते हो, अगर आपकी स्टीयरिंग टर्न करने पर अगर वो नॉइसेस कर रहा है या फिर अगर माउंटिंग ज़्यादा डैमेज हो गई है तो जो माउंटिंग है वो इजीली मार्केट में मिल जाती है, वो माउंटिंग आप ले सकते हो, उसे चेंज करा सकते हो और आपकी जो प्रॉब्लम है वो सारी सॉल्व हो जाएंगी। अब इसके बाद आ जाती है आपके रेयर suspension की बारी। अब रेयर suspension के जो डैम्पर होते हैं फ्रेंड वो आपको कंप्लीटली चेंज कराना पड़ेगा, क्योंकि वो जनरली रिपेयर नहीं होते, रिपेयरेबल नहीं होते हैं। तो अगर वो डैम्पर ख़राब हो गए आपके रेयर के तो आपको दोनों कंप्लीट जो है वो चेंज कराना पड़ेगा। इसके बाद लेकिन रेयर में जो कॉइल स्प्रिंग होती है वो फ्रेंड आप पुराने ही रहने दे सकते हो, उसे चेंज कराने की आपको ज़रूरत नहीं है। तो ये सारा अगर आप प्रोसेस करते हो, ये सारी चीज़ें कोई स्टेप बाय स्टेप ऐसा आप करते हो तो suspension का भी आपका सारा काम हो जाता है और काफ़ी ज़्यादा पैसा भी आपका यहाँ पे सेव हो जाता है। वही अगर सेम चीज़ आप किसी service station में जाते हो तो वो रिपेयरेबल वर्क कुछ भी नहीं करते। फॉर एग्जांपल अगर लोअर आर्म ख़राब है तो वो सीधा पूरा रिप्लेस कर देंगे, क्योंकि दो ढाई हज़ार का आ जाता है एक सिंगल की यहाँ मैं बात कर रहा हूँ। इसके बाद अगर आपका लिंक रॉड है वो तो चलो चेंज करते ही है। इसके बाद डैम्पर का भी वो रिपेयरेबल वर्क नहीं करते हैं, डैम्पर भी जो है वो कंप्लीटली चेंज कर देते हैं, कॉइल स्प्रिंग भी वो कंप्लीट चेंज कर देते हैं, माउंटिंग भी चेंज कर देते हैं। तो ऐसे में जो आपका बजट है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है। उसके ऊपर से एडिशनल वो जीएसटी भी लगाते हैं, उससे जो आपका बिल है वो और ज़्यादा एक्सपेंसिव बन जाता है। तो इसलिए ये लोकल मार्केट में ईजिली आप ये काम करा सकते हो और Complete suspension का वर्क जो है वो काफ़ी कम प्राइजेस में आपका हो जाएगा।
अगर सर्विस स्टेशन में पचास साठ हज़ार का ये काम होता है तो लोकल में आप इसे आठ, नौ या दस हज़ार में इजीली पूरा कंप्लीट करवा सकते हो। तो काफ़ी ज़्यादा पैसा यहाँ पे आपका सेव हो रहा है। अगर इस वीडियो से रिलेटेड आपके कोई डाउट रह जाते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मैं जल्द से जल्द आपको रिप्लाई देता हूँ। सो फ्रेंड आज के लिए इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय।